हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है jio academy में। आप लोग के मेल की वजह से या कि जो भी फ्राइडे सैटरडे को जो भी कैंडिडेट्स गए होंगे उनकी वजह से आज न्यूज़पेपर में आ, आ गई है न्यूज़। 11 अप्रैल है आज। तो आज हम देखेंगे इस पेपर की कटिंग में क्या-क्या है। और जो मैंने एक वीडियो बनाया था आप लोग के सपोर्ट के लिए, लेकिन आप लोग गए नहीं, कोई बात नहीं। यदि आप पीएचडी करना चाह रहे हैं और आप में अवेयरनेस नहीं, अपने हक के लिए नहीं लड़ नहीं लड़ सकते तो कोई दिक्कत नहीं। मेरा बताना काम था, आपने किया नहीं किया it doesn't matter. क्योंकि दिक्कत ये होती है ना कि सबसे पहली बात, यदि यदि मैं किसी को सजेशन भी दूंगी तो लगे, लगेगा जैसे कि मैं अपने फ़ायदे के लिए दे रही हूँ। हाँ, मेरा इसमें कोई फ़ायदा नहीं है। सजेशन इसलिए दे दिया क्योंकि आप सभी लोग मुझसे बोल रहे थे कि मैम मेरे नंबर इतने कम हो रहे हैं, है ना, प्लीज़ मैं क्या करूँ, क्या कुछ हो सकता है क्या, तो मैंने उसके लिए सजेशन दिया और आप लोग नहीं किया तो वो आप पे डिपेंड करता है कि क्यों नहीं किया आपने, है ना। और मैंने पहले भी बता दिया है कि आपका सपोर्ट मैं हमेशा वीडियो के माध्यम से करूँगी, जा कर के नहीं करूँगी, क्योंकि मेरे को टाइम नहीं है, मैं वर्किंग टाइम में मैं टाइम नहीं दे सकती हूँ, ठीक है। तो चलिए, विवादों में रिजल्ट थर्टी फाइव विषयों की दो सौ दस सीटों के लिए हुई थी परीक्षा, है ना। ये थोड़ा सा कहीं ना कहीं गड़बड़ लिखा हुआ है, ठीक है। B U P H D, B U की बात की जा रही है। P H D entrance exam जारी नहीं की आंसर की, कम गाइड होने से भी बढ़ी दिक्कतें, ये सारे मुद्दे हैं जिस पर न्यूज़ आई है। बरकतुल्ला विश्वविद्यालय में हाल ही में हुए पीएचडी प्रवेश परीक्षा के बाद घोषित किया गया रिजल्ट विवादों में है। इसकी मुख्य वजह यह है कि बीयू ने बिना आंसर की जारी किए ही रिजल्ट घोषित कर दिया, जो कि अभ्यर्थी अपने रिजल्ट संतुष्ट नहीं है। इस, इससे वे इस नियम के विरुद्ध मानते हैं। इसके लिए थर्टी फाइव विषयों की दो सौ दस सी, सीटों के लिए पीएचडी एंट्रेंस एग्ज़ाम हुई थी। थोड़ा मुझे कहीं ना कहीं गलत लिख रहा है। दो सौ दस सीटों के लिए ऑलरेडी 200, शायद 217 या 210 केमिस्ट्री में मैनेजमेंट में है, 400 कुछ अप्रॉक्स 200 सीटें, है ना। तो इसके अकॉर्डिंग ये तो गलत लिखा हुआ है। चलिए, परीक्षा में 3500 अभ्यर्थियों ने हिस्सा लिया और एजु एजुकेशन में कम सीटों पर परीक्षा होने होना आ, होना भी विवादों के घेरे में। एजुकेशन में 21 सीटों के लिए एंट्रेंस हुआ था। अभ्यर्थी अमित नेमा ने बताया 200 से ज़्यादा सीटें खाली हैं। इसमें प्राइवेट कॉलेजों के प्रोफेसर्स को गाइड नहीं बनाया गया है। इस वजह से अभ्यर्थियों को बी को बीयू से पीएचडी करने का मौका नहीं मिलेगा। पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम में पास होने के बावजूद अभ्यर्थी पीएचडी करने से वंचित रह जाएंगे। पीएचडी के लिए एंट्रेंस एग्जाम हुआ था 26 मार्च को, रिजल्ट आया था 7 अप्रैल को। अभ्यर्थियों के मुताबिक बड़ी संख्या में छात्रों का रिजल्ट उनकी मंशा के अनुसार नहीं आया। इसकी मुख्य वजह यह है कि बीयू ने आंसर की जारी नहीं की, इस वजह से छात्रों को भी प्रश्न सही किए हुए ल, सही किए हुए लग रहे हैं। इसमें, उसमें उसके हिसाब से उनके नंबर नहीं आए। अगर आंसर की जारी की जाती तो ऐसी स्थिति में नहीं बनती। इधर व्यू अधिकारियों ने बताया कि विभिन्न विषयों के के पास हुई छात्रों का प्रतिशत कम है। इस वजह से भी विरोध की स्थिति बनी हुई है। इंग्लिश, साइकोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस का परिणाम बहुत कम आया है। इसी तरह छः प्रतिशत केमिस्ट्री का और फिजिक्स का आठ प्रतिशत परिणाम है। हिंद उर्दू और पर्शियन कोई भी स्टूडेंट पास नहीं हुआ है। कुछ आ, कुछ छात्र ऐसे हैं जिनके अंक ज़ीरो हैं। तो ये भी कहीं ना कहीं एक रीज़न है कि इन लोगों ने आंसर की जारी नहीं करी। पता नहीं क्या है I don't know इन क्या मनसा चल रही है। आप लोग जाइए, नहीं जा सकते तो कोई दिक्कत नहीं, आराम से घर में बैठिए और नेक्स्ट पीएचडी एंट्रेंस एग्ज़ाम का वेट कीजिए। Thank you.